तो कोहरे का असर जिस तरह से यातायाद पर पड़ रहा है और आईए अब आपको विस्तार से बताते हैं कि अब जिस तरह से ट्रेनों की बात करें 81 ट्रेने लेट हुई है इसमें से 21 ट्रेनों को रिशिडीूल किया गया है 3 ट्रेनों को इसमें कैंसल भी किया गया है और 7 यह साथ कई ट्रेने 12 घंटे से ज़ादा रेट रेलवे स्टेशन पर याथी इसकी वज़े से परिशान है और दिल्ली ऐपोर्ट की अगर हम बात करें तो दिल्ली ऐपोर्ट पर भी आठ इंटरनाशनल फ्लाइट्स लेट हैं दिल्ली ऐपोर्ट पर पाँच डोमेस्टिक फ्लाइट्स लेट हैं तीन इंटरनाशनल फ्लाइट्स को इसमें डाइवर्ट किया गया है वहीं कोरे के कारण विजिबिलिटी कम है और ऐसे में हाथसा होने का भी खत्रा है तो हाथसे से बचने के लिए आप क्या करें अपनी गाड़ी में पॉग लाइट आप लगाईए पहले घना कोरा होने पर सड़क पर डाई तरफ आप गाड़ी चलाएं गाड़ी कभी बीच सड़क पर खड़ी नहीं करें कोरा होने पर तेज रफदार से गाड़ी नहीं चलाएं और सीट वेल्ट का अपना इस्तमाल करा कुछ बेसिक बाते हैं जिनका आप धियान रखें तो बहतर है कोरे की हलत में आप नशा करके गाड़ी नहीं चलाएं और गाड़ी चलाते वक्त मोबाइल फून का इस्तेमाल नहीं करें ओवर्टेक करते समय जलबाजी नहीं करें तो एक कुछ चोटी चोटी बात हैं जो मौसम की मार से आपको बचा सकती हैं अगर आप थोड़ी एतियार बढ़ते हैं और अब आज साथ तारीख है और महीने की वो तारीख है जब प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले लोगों को सैलरी मिलती है आज निजी क्षेत्र में काम करने वाले लागफों लोगों को सैलरी मिलेगी लेकिन सवाल ये है कि क्या सैलरी से बैंक अकाउंट में आएगी या फिर आपके जेब में भी आएगी ये सवाल इसलिए क्योंकि आज नोट बंदी का 28 वा दिन है लेकिन 28 दिन बाद भी हाला जसके तस है बैंक को और एटियम के बहार रोज लंबी लाइन दिखती है सवाल ये कि क्या आज प्राइविट सेक्टर में काम करने वाले लोगों की सैलरी आने पर उन्हें पैसा मिल पाएगा और रांची के जिस स्कूल को बिहार जहारकन के पहले स्कूल होने का गौरव मिला है वो स्कूल आज अपनी बदहाली पर आसु बहारा है ये स्कूल 21 की जगा सिर्फ चार शिक्षकों के भरो से चल रहा है जोसमें बच्चों की पढ़ाई आप समझेए किस तरह से बादित हो रही होगी प्रदेश में शिक्षा को बढ़ावा देने की लाख दावे शिक्षा का अस्तर सुधाने के लिए करोडों का बजट लेकिन क्या वाकई सरकारी दावे और करोडों का बजट स्कूलों और शिक्षा के सित्थी को सुधाने में काम्याब हो रहे हैं राची का एक जाना माना स्कूल इनहीं सरकारी दावों की पोल खोल रहा है राची की शहीद चौक के पास बने इस जिला स्कूल की शिरुवात साल 1849 में हुई इस दोरान ये इंग्लिश मीडियम स्कूल था हलाकि बाद में इसे हिंदी मीडियम कर दिया गया यहां से पढ़े कई छात देश और दुनिया में स्कूल का नाम रोशन कर रहे हैं लेकिन विडम ना देखिए आज खुद ये स्कूल ही अंधेरी की ओर जा रहा है स्कूल में 900 चातर हैं और शिक्षकों के 41 पत लेकिन सिर्फ चार शिक्षक के भरों से पूरा स्कूल चल रहा है लेकिन इनकी संख्या भी जल्द कम होने वाली है इन चार में से दो इसी महिने रिटायर भी होने वाले हैं शिक्षकों के कमी के वज़े से चातरों के पढ़ाई पर बुरा असर पढ़ रहा है आपको जानकर हैरानी होगी कि पॉलिटिकल साइंस की शिक्षक सिंस्कृत पढ़ाते हैं तो वकेशनल के शिक्षक बायलॉजी और संगीत की शिक्षक गणिद पढ़ाते हैं अगर हालात ऐसे हैं तो भला चातरों का शिक्षक अस्तर क्या होगा अंदाजा लगा लीजी कुल अंग्रेजी हाई स्कूल हुआ करता था और उसी हिसाब से ये पुस्तक हैं थी आज बच्चे हिंदी मीडियम के चात्र हैं और बिवस्ति तरीके से केटलॉक भी नहीं बना हुआ है जो उनको दिया जा सके दरसल पिछले कई सालों से राज्किय विद्याले में शिक्षकों की बहाली नहीं हुई है जो शिक्षक डिटायर होते गए उनके जगा पर नियुकती नहीं हुई यही वज़े है कि स्कूलों में जैसे तरसे काम चलाया जा रहा है लेकिन हैरान करने वाली बात तो यह है कि स्कूल के प्रिंसिपत सब ठीक हो जाने की बात कह रहे हैं देखिए स्कूल में माद्मिक में 40 शिक्षकों का पत सरजीत है हमारे हाँ अभी उसमें 3 शिक्षक का जिरत है वो दिसंबर में एक और जनवरी में एक रिटार्ड हो रहे है बने एक केवल बच जाएंगे जो हमारे माद्मिक शाकाश है लेकिन डियो साहब के द्वारा पति दोजन हुआ है करीब 6-7 शिक्षकों का जिसके द्वारा हम लोग संचालिक कर रहे है प्लस2 में जितने भी पद है उसमे सारे सिक्षक है इक समय था जब इस स्कूल में बच्चों के नमंकर के लिए परिजन परिशान रहते थे लेकिन आज हालात यह हैं कि स्कूल को शिक्षक ही नहीं मिल रहे अगर हालात यही रहे तो सर्वशक्षा अभ्यान का मिशन कैसे पूरा हो पाएगा राची से इंडिया 247 के लिए सनी शरत